घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही बेहतरीन और रामबाण नुस्खा, जिसके इस्तेमाल से आप अपने पित्त की पत्थरी को नष्ट कर सकते हैं, उसको निकाल सकते हैं बिना किसी ऑपरेशन के और बिना किसी प्रॉब्लम के। दोस्तों, इसके लिए चाहिए हमें केले के तने का रस और थोड़ी सी मिश्री, और इसके इस्तेमाल से पथरी गलकर बाहर निकल जाएगी, गल जाएगी और पित्त की थैली जो है वो ख़त्म हो जाएगी। ज़्यादातर हमने अभी तक देखा है कि पित्त की थैली का मात्र एक ऑपरेशन है जो उसका, उससे छुटकारा पाने का इलाज है, लेकिन इस उपाय को आप एक बार ज़रूर करके देखें। इससे आपकी पित्त की जो पथरी है वो गलकर धीरे-धीरे बाहर निकल जाएगी। दोस्तों दोस्तों इसको करना ये है कि केले का तना जो बीच का हिस्सा है उसको लें और उसको बारीक कूट पीस कर या मिक्सी की सहायता से आप उसमें उसका रस निकाल लें तने का, और उसमें मिश्री, कुंजा मिश्री मिलाएं। कुंजा मिश्री मिलाकर पीने से कुछ ही दिनों में पथरी गलकर नष्ट हो जाएगी, निकल जाएगी। दूसरा उपाय इसका ये है कि केले के तने का रस 30 मिलीलीटर लें और उसमें कलमी सोरा 25 ग्राम मिलाकर और उसे इन दोनों को दूध में मिलाकर पीने से पथरी, पित्त की पथरी नष्ट हो जाती है। दोस्तों, ये दो उपाय हैं, जो भी आपको इसमें से कन्वीनियंट लगे, जो भी आप इसको आसानी से कर सकें, आप इस उपाय को ज़रूर करें। इससे आपके पित्त की पथरी 100% निकल जाएगी। दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा और आजमाया हुआ नुस्खा है, आप इसको एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। दोस्तों, हमें लगता है कि आपको ये नुस्खा ज़रूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है हमारा नुस्खा और ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम जल्द ही फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।